हरे कृष्णा। तो आज महाभारत में हम चर्चा करेंगे असत्यमेव जयते, है ना। हमने सुना है सत्यमेव जयते, सत्य की जीत होती है, लेकिन हमारा टॉपिक है असत्य की जीत होती है, है ना। तो धर्म के चार स्तंभ हैं, सत्य, दया, तप और शौच। तो प्रथम स्कंद में आता है कि जब परीक्षित महाराज देखते हैं कि कली पुरुष आया है और बैल एक पैर पे खड़ा है और उस एक पैर को भी जो कली पुरुष हैं डंडे से मार रहे हैं, है ना। तो परीक्षित महाराज तुरंत वहाँ पर रोकते हैं। तो वो जो एक पैर बचा हुआ था वो क्या था? सत्य। तो कलयुग में थोड़ा बहुत सत्य बचा है, बाकी तीनों पैर तो टूट ही चुका है, है ना। तो महाभारत का ये जो घटना है कि जहाँ पर धर्मराज युधिष्ठिर उनको भगवान कृष्ण प्रेरित करते हैं झूठ बोलने के लिए, है ना। तो अगर हम उस समय की बैकग्राउंड देखेंगे, उस समय का कल्चर देखेंगे और आज का कल्चर देखेंगे, तो उस समय झूठ बोलना मतलब एक बहुत बड़ी बात हो गई, है ना। बहुत एक गलत बात हो गई कि आपने झूठ बोला है, क्योंकि उसमें वचन की बहुत अहमियत होती थी। आपने जो वचन दिया है तो उसको आप लाइफ लॉन्ग फॉलो करेंगे, है ना। आज क्या होता है, वचन दिया, डॉक्यूमेंट्स भी बना दिए, साइन भी कर दिया, उसको ड्राइव पे भी डाल दिया, फिर भी फिर भी मुकर गए कुछ भी, क्योंकि लोगों में झूठ की झूठ बोलने की भावना, या इसलिए पहले न्याय कैसे होता था, लोग जो भी दो पार्टी जिनके बीच में झगड़ा है भगवान के सामने लाते थे उनको, विग्रहों के सामने लाते थे, बोलते ठीक है अभी बोलिए आप। तो वो चोर होता था वो भी इतना पुण्यशाली होता था कि भगवान के सामने झूठ नहीं बोलेगा, है ना। और आज आजकल पता नहीं कोर्ट में होता है कि नहीं, ऐसे मूवीज़ में देखा है गीता के ऊपर हाथ रखते हैं, है ना, जो बोलूँगा सही बोलूँगा, सही के बिना कुछ नहीं बोलूँगा। <laughs> तो वो भी लोगों को थोड़ा डर है कि गीता के ऊपर हाथ रखी है, रखा है, है ना, तो मैं सत्य बोलूँगा। या लोग बोलते हैं ना कि आप इसकी कसम लीजिए, है ना, उसकी कसम खाइए, है ना। तो ये सब क्या है, इस सत्य को इंगित करता है, है ना। और हम देखते हैं कि महाभारत में है या रामायण में है, तो जिन्होंने जिनको वचन दिया उसको फॉलो किया। इवन दुर्योधन ने भी वचन दिया था तो दुर्योधन ने भी फॉलो किया, है ना। और भीष्म पितामह ने वचन दिया, उन्होंने पूरे अपने जीवन में फॉलो किया, है ना। दशरथ महाराज ने वचन दिए, उससे मुकरे नहीं, है ना। तो ये सत्य पे अडिग रहना है, है ना, सत्य पे स्थिर रहना है। क्योंकि लोग अभी क्या है, जितना देहात्म बुद्धि बढ़ रही है तो शरीर के लिए क्या अच्छा है, उसके लिए जो अनुकूल है प्रतिकूल है वो देखते थे। लेकिन पहले अगर कोई भक्त भी नहीं है, लेकिन उसको पता है कि मुझे अगले जीवन मेरा जो परलोक है उसको सही करना है, मेरी कम से कम गति क्या हो, स्वर्ग हो, अच्छी गति हो, तो इसके लिए मुझे बेसिक जो पुण्य के नियम है वो फॉलो करना है। इसलिए सत्य है बोलना है, चैरिटी देना है, है ना, ब्राह्मणों का सम्मान करना है। तो ऐसे लोग जानते थे। ऐसे जरासंध है, तो जरासंध भी ब्राह्मणों का सम्मान करना वो सब कुछ करता था, लेकिन असुर था, है ना। तो पायस डीमंस थे पहले, पायस डीमंस थे, लेकिन अभी क्या है, इम्पायस, है ना, अभी तो पूरे मटेरियलिस्टिक है। तो <coughs> तो ऐसा कल्चर था कि लोग असत्य बोलते नहीं थे, झूठ बोलते नहीं थे। हम देखते हैं कि वो जवाल उपनिषद है, सत्य काम जवाल, तो उसमें गौतम मुनि के पास एक छोटा लड़का होता है जवाल, तो वो पढ़ने के लिए आता है, है ना। तो जवाल मुनि पूछते हैं कि अपनी माता से पूछ के आओ कि आपका गोत्र कौन सा है, आपकी लीनिएज क्या है, आपकी वंश क्या है। तो जवाल वहाँ पे जाते हैं और जवाल अपनी माता से पूछते हैं कि आपके मतलब मेरे पिता कौन है, हमारा वंश क्या है, है ना। तो माता बताती हैं कि मेरा जो व्यवसाय है आ, इस तरह से है कि अलग-अलग पुरुषों के साथ भोग करना, है ना, इस तरह से मेरा व्यवसाय है, तो मुझे पता नहीं है कि तुम्हारे पिता कौन है। तो जवाल सुनता है और फिर जवाल जाता है और गौतम मुनि के पास, और गौतम मुनि से बोलता है कि मेरी माता का तो ये व्यवसाय है, तो मुझे पता नहीं मेरे पिता कौन है। तो आ, गौतम मुनि बोलते हैं कि तुम वास्तव में ब्राह्मण हो, क्योंकि ब्राह्मण का एक लक्षण क्या होता है, कभी झूठ नहीं बोलता, हमेशा सत्य बोलता है, है ना। तो ये एक ऐसी बात थी कि पिता पता नहीं है और माँ इस तरह से व्यवसाय करती है, तो ये कोई बताने में हिचकिचाता है ना, लेकिन आपने भी गुरु के सामने स्पष्ट रूप से बता दिया। तो ये एक ब्राह्मण की क्वालिटी होती है, है ना, ट्रूथफुलनेस। तो ऐसा क्या परिस्थिति बनी जिसमें युधिष्ठिर महाराज ने झूठ बोला, है ना, इस पे थोड़ा हम चर्चा करेंगे। और केवल झूठ नहीं बोला, उसको ऐसा इस तरह से झूठ बोला। एक होता है कि हम बातचीत कर रहे हैं और झूठ बोल दिया अपनी बात मनवाने के लिए, लेकिन उसको पूरा तरह से प्लानिंग करके, और प्लानिंग भी किसने करवाई, स्वयं भगवान ने करवाई, स्वयं कृष्ण ने करवाया, है ना। तो कृष्ण जो हैं, जो धर्म की स्थापना करने स्वयं आते हैं, तो जब मर्जी आए रूल्स बना दिए, जब मर्जी आए उसको तोड़ दिया, ऐसा है क्या?
कई लोग बोलते हैं ना, रूल्स बनाते हैं तोड़ने के लिए, हाँ, नियम बनते हैं इसलिए तोड़ने के लिए। तो तो भगवान क्या क्या ऐसा ही है? भगवान क्या विमसिकल है कि मनमानी करते हैं, जब अच्छा लगे ये कर दिया, जब अच्छा लगे ये कर दिया, अब धर्म का नाम दे देते हैं, ऐसा है क्या? है ना? तो ऐसा नहीं है, है ना। और भगवान क्या बस एक एक जैसे बोलते हैं तानाशाह, डिक्टेटरशिप, कि बस जैसे हिटलर है, जो जैसा मैं करूँगा वो सही है, बस ज्यूस को मारूँगा मैं सही, क्यों सही है? क्योंकि मैं कर रहा हूँ। तो भगवान भी ऐसे ही क्या है, वो वो है क्या डिक्टेटरशिप चलती है उनकी, कि जो भगवान ने कह दिया, जो भगवान कर रहे हैं बस वही सब सही है, बाकी सब गलत है। तो ऐसे तो भगवान के लोग नकल करके बहुत सारे गलत काम कर सकते हैं, है ना। तो फिर हमें समझना पड़ेगा कि क्या भगवान बस कोई इलॉजिकल बात चल रही है, अनरीजनेबल बात चल रही है कि जो भी भगवान ने बोल दिया हाँ उसको तोड़ मरोड़ के किसी भी तरह आपने धर्म बता दिया, ऐसा नहीं है, है ना। तो भगवान अपनी मर्जी के अनुसार ऐसा नहीं कि कुछ चेंज कर दिया। तो इसके लिए भगवान भगवत गीता का श्लोक है, अर्जुन को बताते हैं, नामे पार्थस्ति कर्तव्यम त्रिषु लोकेषु किंचन। तो भगवान क्या बता रहे हैं, नामे पार्थस्ति कर्तव्य, कि पार्थ मेरे लिए कोई कर्तव्य नहीं है, मेरे लिए कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं, मेरे लिए कोई ड्यूटी नहीं है। त्रिषु लोकेषु किंचन, इन तीनों लोकों में कोई मेरे लिए कर्तव्य नहीं है, है ना। क्या है मेरे लिए? नान वाप्त अवाप्तव्यम वर्त एव च कर्मणि, फिर भी मैं नियत कर्मों को करता हूँ। किस लिए? दूसरों को सिखाने के लिए कि दूसरे क्या है, अधर्म के रास्ते पर ना जाए। तो इसके तात्पर्य में श्रील प्रभुपाद लिखते हैं कि प्रभुपाद लिख रहे हैं कि भगवान शास्त्रों के नियमों के परे हैं। भगवान क्या है? शास्त्रों के नियमों के परे हैं, है ना। जैसे यहाँ के लोगों ने संविधान बनाया, भारत के कुछ लोगों ने मिलकर संविधान बनाया, लेकिन ऐसी परिस्थिति आई तो वो अपने अनुसार कुछ इमरजेंसी स्टेज में उससे अपने आप को अलग करके एक इंडिपेंडेंट डिसीजन भी ले सकते हैं, क्योंकि अल्टीमेटली जो कॉन्स्टिट्यूशन बनाने वाले हैं वो क्या है, कुछ लोगों का ग्रुप है, है ना। तो प्रभुपाद लिख रहे हैं कि यद्यपि भगवान शास्त्रों से परे हैं, लेकिन फिर भी कभी भी शास्त्रों के नियमों को नहीं तोड़ते, फिर भी शास्त्रों की बाउंड्री के अंदर ही रह के कार्य करते हैं। तो भगवान कोई भी कार्य करते हैं उसमें कभी भी अनैतिकता नहीं होती, है ना। कैसे नहीं होती वो हम देखेंगे। तो सबसे पहले द्रोणाचार्य को मारने के लिए असत्य का सहारा लिया गया, झूठ का सहारा लिया गया। तो उसके लिए हम पहले बैकग्राउंड देखते हैं कि द्रोणाचार्य उनका चरित्र कैसा है, क्या उनका चरित्र है और क्यों ऐसी घटना बनी जिसकी वजह से ऐसा करना पड़ा, है ना। तो द्रोणाचार्य जो है भरद्वाज मुनि के पुत्र हैं और जब वो बड़े हुए तो उनको गुरुकुल भेजा गया और गुरुकुल में अग्निवेश एक ब्राह्मण थे, उनके यहाँ गुरुकुल में पढ़ते थे तो वहाँ पर द्रुपद भी पढ़ने आए थे। तो द्रुपद और जो द्रोणाचार्य हैं वो आपस में बहुत अच्छे मित्र हो गए, है ना। और द्रुपद ने बोला कि जब मैं राजा बनूँगा तो अपनी संपत्ति तुम्हारे साथ शेयर करूँगा, है ना, आधा आधा बांटूँगा। ऐसे प्रसन्नता में उन्होंने द्रुपद ने द्रोणाचार्य को बोला। उसके पश्चात क्या हुआ कि द्रोणाचार्य का विवाह हुआ, कृपी, है ना, कृपाचार्य की बहन, उनसे कृपी से विवाह हुआ। <clears throat> तो जो द्रोणाचार्य थे बहुत ही मतलब बहुत ही गरीब थे, है ना, भौतिक दृष्टि से देखा जाए बहुत ज़्यादा गरीब थे, है ना। और ब्राह्मण थे, अच्छे ब्राह्मण थे, तो जो अयोग्य लोग हैं उनसे भिक्षा नहीं लेते थे। जो लोग प्रॉपर नियमों का पालन करते हैं उन्हीं से केवल भिक्षा लेते थे। तो परशुराम जो हैं, परशुराम जी ने क्षत्रियों को कई बार भगाया पूरी पृथ्वी से। तो उसके पश्चात परशुराम जितनी भी संपत्ति थी सबको बांट रहे थे कि जो क्षत्रियों को भगाने के बाद, मारने के बाद जो संपत्ति आई है उनकी, सबको बांटते हैं। तो द्रोणाचार्य को पता चलता है कि परशुराम बांट रहे हैं तो हम भी चलते हैं वहाँ पर। तो वहाँ पहुँचते हैं तो परशुराम जी ने सब कुछ बांट दिया था वहाँ पर। अभी क्या बचा था, कुछ दिव्य अस्त्र बचे हुए थे और वो स्वयं बचे थे, है ना। तो द्रोणाचार्य पूछते हैं परशुराम जी से कि भिक्षा के लिए, बोले मेरे पास कुछ नहीं बचा अभी, मेरे दिव्य अस्त्र हैं और मेरा खुद की बॉडी है, तो आपको जिसको लेना चाहे ले सकते हैं। तो द्रोणाचार्य बोलते हैं कि मैं आपके दिव्य अस्त्र हैं उनको ले जाता हूँ। तो उनके पास इस तरह से परशुराम जी से दिव्यास्त्र आ गए। लेकिन बात तो वही बनी रही, अभी भी गरीब थे, है ना। उनका पुत्र होता है अश्वत्थामा। तो अश्वत्थामा पुत्र होता है तो ऐसी गरीबी थी कि गाय का, अभी जो ब्राह्मण है तो ब्राह्मण के गाय तो स्वाभाविक रूप से होती हैं, क्योंकि ब्राह्मणिकल कल्चर क्या है, भगवान का नाम क्या है, नमो ब्राह्मण देवाय गो ब्राह्मण हिताय च, है ना। गाय और ब्राह्मण ये साथ में ही रहते हैं। तो अभी द्रोणाचार्य के पास अश्वत्थामा को दूध पिलाने के लिए कुछ था ही नहीं, तो उन्होंने क्या किया कि जो आटा होता है उसको पानी में घोल दिया, है ना, और दिया कि ये दूध है। तो इस तरह, इस तरह से अश्वत्थामा को दूध पिलाते थे। अश्वत्थामा थोड़ा बड़ा हुआ, उसको उसने एक दिन कहीं से किसी ने, बाहर के व्यक्ति ने उसको दूध दिया, जब उसने दूध पिया तो उसने कहा कि इसका टेस्ट तो अलग है, जो मैं इतने समय से पी रहा हूँ वो अलग है, ये अलग है। तो समझ गए कि ये तो ये क्या है, आटे का पानी है, है ना। और फिर द्रोणाचार्य को बोलते हैं कि मैं ये नहीं पीऊँगा। तो द्रोणाचार्य को बहुत दुख, बहुत दुखी होते हैं कि मैं अपने पुत्र के लिए इतना भी प्रबंध नहीं कर पा रहा हूँ कि दूध लेके आऊँ, है ना। फिर द्रोणाचार्य को याद आता है द्रुपद का कि द्रुपद अभी पांचाल देश के राजा बन गए हैं, तो उनके पास जाके कुछ याचना करते हैं, मित्र हैं, और उन्होंने बोला भी था। तो वहाँ पहुँचते हैं द्रोणाचार्य और द्रुपद बोलते हैं कि मित्रता तो क्या होती है, बराबरी बालों के बीच में होती है, है ना। तुम एक ऐसे निर्धनी ब्राह्मण हो और मैं एक राजा हूँ तो वो जो मैंने वचन बोला था, वो तो अगर तुम राजा हो, मैं राजा हूँ तो हम एक दूसरे को शेयर करेंगे। लेकिन अभी हमारा क्या स्टेटस अलग अलग हो गया है तो इसकी वजह से आ, अभी हमारी कोई दोस्ती नहीं है है ना? तो द्रुपद बहुत ज़्यादा अपमानित फील करते हैं ह्यूमिलेटेड है ना? बहुत ज़्यादा और उनके अंदर क्या आती है? प्रतिशोध की भावना आ जाती है है ना? तो हम देखते हैं कि जो द्रोणाचार्य हैं पायस ब्राह्मण हैं वेदों के सारे का वेदों के नियमों का पालन करते हैं लेकिन शुद्ध भक्त नहीं है। है ना? पहले भी प्रश्न उठा था एक बार बीच में। तो द्रोणाचार्य शुद्ध भक्त नहीं है। तो उनके अंदर प्रतिशोध की भावना आती है तो अभी क्या करें? तो दोनों चीज़ें हैं। अपने पुत्र को भी खिलाना है, घर को भी थोड़ा अच्छी तरह रखना है और द्रुपद से प्रतिशोध भी लेना है। तो द्रोणाचार्य कहाँ पहुँच जाते हैं? हस्तिनापुर। और हस्तिनापुर पहुँच के कुरुओं के गुरु के रूप में उनको नियुक्त किया जाता है है ना? और कौरवों और पांडवों को शिक्षा देते हैं और फिर अपना जो सबसे उनके प्रिय शिष्य होते हैं अर्जुन, वो द्रुपद को पकड़ के लेके आते हैं, है ना? और द्रुपद का राज ले लेते हैं और द्रोणाचार्य बोलते हैं कि राज मैंने तुम्हें दे दिया, है ना? तो द्रुपद को और ऐसे बहुत ज़्यादा क्रोध आता है कि मैं भी बदला लूँगा और फिर धृष्टद्युम्न के जन्म होता है। तो इस तरह से अभी द्रोणाचार्य क्या हो गए? निर्भर हो गए। जो कुरु हैं कौरवों के ऊपर निर्भर हो गए, क्योंकि उन्होंने उनको अन्न दिया है है ना? उनके जो घर गृहस्थी है उसका पूरा सब कुछ प्रबंध कराया है तो द्रोणाचार्य ऑब्लाइज हो गए, है ना? <clears throat> तो जब कुरुक्षेत्र युद्ध होता है तो कुरुक्षेत्र युद्ध में अभी कौन किसके साइड जाएगा वो डिसाइड होता है। कुछ राजा कौरवों के साइड जाएँगे, कुछ राजा पांडवों के साइड जाएँगे, है ना? तो द्रोणाचार्य अपने आप को ऑब्लाइज फील करते हैं कि मैं तो क्योंकि मैंने नमक खाया हम्म, तो अभी मैं कौरवों के साथ युद्ध लड़ूँगा। लेकिन आ, हम देखते हैं कि युधिष्ठिर महाराज जब युद्ध प्रारंभ होता है उस समय घोषणा करते हैं कि अभी भी समय है, यहाँ के कोई राजा इधर जाना चाहे या इधर से राजा कोई इधर आना चाहे, तो अभी वे एग्री है। तो कौरवों के भाई होते हैं युत्सु, तो युत्सु जो होते हैं वो कौरवों की पार्टी से पांडवों में आ जाते हैं, तो द्रोणाचार्य नहीं आते हैं, है ना। अभी भीष्म पितामह का केस अलग है और द्रोणाचार्य का केस अलग है। तो वहाँ पर आ, तो वो युधिष्ठिर महाराज से बोलते हैं द्रोणाचार्य कि मैं I am a servant of money and money is no one nobody servant. मैं पैसों का सेवक हूँ और पैसा किसी की सेवक नहीं होती। Therefore I am fighting on behalf of Kurus. इसीलिए मैं जो कुरु के पक्ष में युद्ध लड़ रहा हूँ, है ना। हम देखेंगे कि अभी द्रोणाचार्य कौन है? ब्राह्मण है। तो ब्राह्मण शिक्षा दे सकते हैं लेकिन स्वयं युद्ध नहीं करते हैं। युद्ध कब करेंगे वो? किस परिस्थिति में युद्ध करेंगे?
उन पर खुदा का।
हम्म?
उन पे किसी ने आक्रमण किया हो।
खुद आक्रमण किया और
राजा मतलब सही से राजनीति नहीं चला रहा हो।
राजा ठीक से शासन नहीं कर रहा हो। युद्ध तो नहीं करेंगे, जैसे राजा वेण था तो राजा वेण ने अच्छी तरह शासन नहीं किया तो ब्राह्मण ने श्राप दे के मार दिया।
श्राप दे दिया।
तो किस परिस्थिति में ब्राह्मण अस्त्र उठा सकते हैं? ब्राह्मणों को ज्ञान है, अस्त्र विद्या पता है, लेकिन स्वयं नहीं लड़ते हैं। किस किस परिस्थिति में लड़ सकते हैं?
जब वो आपात जब उनकी खुद का खर्चा नहीं चल रहा
चुनौती दी हो।
हाँ नहीं, चुनौती ब्राह्मणों के लिए नहीं।
खुद का जीविकोपार्जन नहीं चल पा रहा है तो वो कर सकते हैं।
जीव को उपार्जन भी नहीं, इमरजेंसी रिलीजन, इमरजेंसी में कर सकते हैं कि ब्राह्मण जो है, जो उच्च वर्ण है उनके नीचे के वर्ण का ऑक्यूपेशन ले सकते हैं, लेकिन निम्न वर्ण उच्च वर्ण का ऑक्यूपेशन किसी भी परिस्थिति में नहीं ले सकते हैं।
इमरजेंसी में।
तो तो ये इमरजेंसी था युद्ध, कुरुक्षेत्र युद्ध इमरजेंसी था। इसमें कोई इमरजेंसी दिख रही? इसमें कोई इमरजेंसी नहीं थी। ये बहुत सोच विचार के प्रयास किया गया, भगवान भी आए शांति दूत बन के, लेकिन कोई इमरजेंसी नहीं था। तो एक इस तरह से द्रोणाचार्य अगर क्षत्रिय की भूमिका निभा रहे हैं और स्वयं युद्ध लड़ रहे हैं, तो एक तरह से अपने ब्राह्मण जो स्वधर्म है उसको पालन नहीं कर रहे हैं। अगर इमरजेंसी सिचुएशन में वो कौरवों का साथ दे रहे हैं तो इस तरह से वो स्वधर्म का पालन कर रहे हैं, करेक्ट है ना। तो ब्राह्मण का कर्तव्य सिखाना है, युद्ध कौशल सिखाना है, लेकिन स्वयं युद्ध में भाग नहीं ले सकता है, और युद्ध में भाग लेगा भी तो इमरजेंसी सिचुएशन मिलेगा। तो द्रोणाचार्य ने वहाँ पर मिस्टेक किया, ठीक है। और दूसरा मिस्टेक क्या था कि द्रोणाचार्य हिचकिचा रहे थे कि युद्ध में नहीं लेना है, क्योंकि उनको पता है पांडव उनके प्रिय हैं, लेकिन अश्वत्थामा की दोस्ती किससे थी? दुर्योधन से। और द्रोणाचार्य का अटैचमेंट किससे था? अश्वत्थामा से, है ना। तो ये ये भी वैसे ही हुआ, जैसे धृतराष्ट्र का अटैचमेंट दुर्योधन से था, और दुर्योधन को क्या करना था?
दुर्योधन।
तुला हुआ था, मुझे राज्य चाहिए। तो धृतराष्ट्र को पता है लेकिन नहीं कर पा रहे हैं। तो एक तरह से थोड़ी मिलती जुलती सिचुएशन कैसी है कि अश्वत्थामा क्योंकि मित्र है, अश्वत्थामा एक तरह से प्रेशराइज कर रहे हैं, तो फिर द्रोणाचार्य ने भी भाग लिया, ठीक है। और इसके बाद फिर हम देखते हैं द्रोणाचार्य से बहुत बड़ी गलती क्या हुई। पहली गलती तो क्या हुई, स्वधर्म का पालन नहीं किया और पुत्र मोह में आकर डिसीजन लिया। और तीसरी गलती क्या हुई कि जिन्होंने उनको रखा, जीव को पार्जन के लिए रखा, वो ज़्यादा महत्वपूर्ण समझा और धर्म को पालन करना सेकेंडरी हो गया, है ना। तो जीव को पार्जन के लिए रखा तो हमारे लिए कुछ उत्तरदायित्व तो बनता है, लेकिन वो धर्म का पालन नहीं कर रहे हैं तो उनको छोड़ भी सकते हैं, उसमें कोई कोई त्रुटि नहीं है। फिर द्रोणाचार्य से और चौथी मिस्टेक क्या हुई, अभिमन्यु वध।
है ना? तो द्रोणाचार्य उस समय क्या थे? सेनापति थे, है ना? तो दस दिन भीष्म पितामह थे और पाँच दिन द्रोणाचार्य थे। तो जब निश्चय होता है कि आ, योजना बनाते हैं कि दुर्योधन चाल चलता है, कपट चाल चलता है कि मुझे युद्ध नहीं करना है और सारे इतने सारे योद्धा मारे जा रहे हैं, तो आप क्या करो, युधिष्ठिर महाराज को किसी तरह से बंदी बना लो। और युधिष्ठिर महाराज बंदी बन जाएँगे तो युद्ध रुक जाएगा, क्योंकि पांड पांडवों में प्रमुख वो हैं, है ना? तो द्रोणाचार्य प्रयास करते हैं कि युधिष्ठिर महाराज को बंदी बनाया जाए, है ना? तो ग्यारहवें दिन करते हैं, बारहवें दिन करते हैं और शायद तेरहवें दिन भी करते हैं। और चौदहवें दिन क्या करते हैं वो? चक्रव्यूह बनाते हैं, है ना? और चक्रव्यूह में वो चक्रव्यूह किसी को पता नहीं था कैसे भेदना है, केवल किसको छोड़कर?
कृष्ण अर्जुन।
अर्जुन, केवल अर्जुन के अलावा किसी का। और अभिमन्यु को पता था कितना?
एंटर करना
इंटर करना पता था, लेकिन बाहर आना पता नहीं था, है ना? तो द्रोणाचार्य ने तीन दिन प्रयास किया, ग्यारहवें, बारहवें और तेरहवें दिन युधिष्ठिर महाराज को पकड़ने के लिए, लेकिन कोई ना कोई कभी भीम आ गए, कभी अर्जुन आ गए बचाने के लिए। तो उन्होंने बोला कि अभी मैं चक्रव्यूह बनाता हूँ और किसी तरह से अर्जुन को बहुत दूर ले जाएँगे। तो अर्जुन को दूर ले जाएँगे तो चक्रव्यूह भेद नहीं पाएँगे और फिर चक्रव्यूह में आ, हम युधिष्ठिर महाराज को पकड़ लेंगे। और वो बंदी बन गए, सामने पक्ष का राजा बंदी बन गया तो मतलब हार गए वो, है ना? तो इस तरह से दुर्योधन ने चाल चली, है ना? तो जो अभिमन्यु है वो चक्रव्यूह में इंटर करते हैं, है ना? और ऐसा ऐसा युद्ध करते हैं, ऐसा युद्ध करते हैं कि सारे योद्धा, है ना, कृतवर्मा और दुर्योधन और दुशासन और कर्ण और स्वयं द्रोणाचार्य, है ना, सब अभिमन्यु के सामने फेल, है ना, सब सब आ, सब एक तरह से ऑलमोस्ट हार जाते हैं, है ना। तो अभी जो कर्ण है वो द्रोणाचार्य के पास में जाते हैं, है ना। वो पूछते हैं कि अभिमन्यु को कैसे हरा सकते हैं, ये तो हमारे एक के बस की बात नहीं है, हम अकेले तो उसको नहीं कर पाएँगे। तो हम समझ सकते हैं, ये इंसिडेंट से भी देख सकते हैं कि कर्ण जो है अर्जुन से नहीं हारे, अभिमन्यु से भी हारे। लोग सोचते हैं कर्ण बड़े योद्धा था अर्जुन से भी, लेकिन छल से मारा गया, लेकिन अभिमन्यु से भी कर्ण हार गया था, है ना। तो द्रोणाचार्य अभी अभी वो सेनापति हैं, पूरे सेना की जिम्मेदारी उनके ऊपर है और ऐसा पूरा टेंस माहौल हो गया है और चक्रव्यूह पूरा टूट रहा है, तो अभी क्या किया जाए। तो द्रोणाचार्य कर्ण से बोलते हैं कि एक ही तरीका है अभिमन्यु को मारने का कि पीछे से बार करें और पीछे से बार करके उसके जो कवच है उसको तोड़ दें और उसके जो रथ है उसको तोड़ दिया जाए। कोई पीछे से बार करे तो ही संभव है, है ना। और पीछे से बार करना क्या है? क्षत्रिय नियमों के विरुद्ध है है ना? तो द्रोणाचार्य ने ये अनुमति दिया, है ना? और उसके बाद <clears throat> युद्ध चालू हुआ और बाद में अभिमन्यु काफ़ी समय तक लड़ते रहे लड़ते रहे और छह महारथियों के साथ लड़े, है ना? और ये सब किसके साथ, किसके आंखों सामने चल रहा था? द्रोणाचार्य के सामने चल रहा था। और छह महारथियों से लड़े और उसके बाद निहत्थे हो गए, उसके बाद भी लड़ते रहे, अपना रथ का पहिया उठा लिया तो भी लड़ते रहे, है ना? और फिर साथ में मिलके उन्होंने अभिमन्यु वध कर दिया, है ना? तो अभिमन्यु वध के जो प्रमुख जो कारण थे वो कौन थे? द्रोणाचार्य, है ना? तो <clears throat> तो इस तरह से द्रोणाचार्य से ये तीन चार मिस्टेक्स हुई। और उसके बाद अभिमन्यु वध के बाद क्या हुआ, जब देखा कि भीम और द्रोणाचार्य के बीच में बहुत ऐसा बहुत तेज युद्ध हो रहा है। भीम ने कितनी बार रथ तोड़ा था द्रोणाचार्य का? आठ बार। द्रोणाचार्य रथ पे बैठते और भीम तोड़ देते हैं, फिर रथ पे बैठते फिर तोड़ देते हैं, आठ आठ बार रथ तोड़ दिया, है ना। तो बाद में जो पंद्रहवा दिन आया तो द्रोणाचार्य बहुत ही तेज युद्ध कर रहे थे, है ना। और ऐसा लग रहा था कि जैसे, है ना, कोई अग्नि, तेज अग्नि हो और वो तेजी से चली आ रही, चली आ रही और सबको जलाती जा रही है ना, ऐसे युद्ध कर रहे थे। और आ, बाद में आ, क्या होता है कि द्रोणाचार्य दिव्यास्त्रों का प्रयोग करते हैं, दिव्यास्त्रों का प्रयोग करने वाले होते हैं, तो वहाँ पर देवी देवता प्रकट हो जाते हैं और देव देवता बोलते हैं कि आप जो दिव्यास्त्रों का उपयोग करने वाले हैं वो क्या है, युद्ध के नियमों के विरुद्ध है। दिव्यास्त्रों का उपयोग इस परिस्थिति में नहीं किया जाता है। और आप किन लोगों को मार रहे हैं, जो पैदल जो सेना वाले हैं, है ना, उन पर आप उपयोग कर रहे हैं, तो दिव्यास्त्रों को आप रख दीजिए, है ना। फिर भी द्रोणाचार्य ने उपयोग किया, तो भगवान कृष्ण ने विचार किया कि अभी द्रोणाचार्य को रोकने का कोई उपाय नहीं है, ये तो बहुत तेज युद्ध चल रहे हैं और दिव्यास्त्रों का उपयोग कर रहे हैं। इवन अर्जुन के पास भी दिव्यास्त्र थे, अर्जुन ने उपयोग नहीं किए, अर्जुन ने उपयोग नहीं किया, है ना। तो भगवान ने कहा कि अभी तो आ, कोई संभावना नहीं है आ, आ, द्रोणाचार्य को रोकने की। एक ही संभावना है कि किसी तरह उनको ऐसा समाचार पहुंच जाए जिसकी वजह से वह हताश हो जाए और अपने अस्त्रों को वहीं पर रख दें, तो ऐसा उनको समाचार देना पड़ेगा, है ना। और वो क्या है कि उनका पुत्र जो अश्वत्थामा, उसकी न्यूज़ पहुंच जाए द्रोणाचार्य के पास में, तो वो हतोत्साहित हो जाएंगे, वहाँ पर रख देंगे। तो उसी समय जब ये बातचीत चल रही थी भगवान कृष्ण युधिष्ठिर महाराज के बीच में, तो भीम है, भीम ने एक योद्धा थे इंद्रवर्मा, उसका जो हाथी था अश्वत्थामा, उसको मार दिया उससे थोड़ी पहले, है ना। और द्रोणाचार्य के पास में गए ऐसे हंसते हुए कि अश्वत्थामा मारा गया, अश्वत्थामा मारा गया। तो द्रोणाचार्य ने कोई उसको सीरियस नहीं लिया, है ना। <laughs> कि तो भीम बोल रहे हैं, है ना, इसको सीरियस नहीं लिया, है ना। और फिर द्रोणाचार्य का युद्ध चल रहा है, चल रहा है, चल रहा है, बहुत लोग मारे जा रहे हैं। फिर से देवी देवता प्रकट होते हैं और देवी देवता बोलते हैं कि अभी आप ये जो युद्ध चल रहा है पूरी तरह से आप अधर्म के पक्ष में आ गए, जिन अस्त्रों का उपयोग कर रहे हैं, और अभी आपकी मृत्यु निकट है। आप ब्राह्मण हैं और आपको ये क्षत्रिय का प्रोफेशन एक्सेप्ट नहीं करना चाहिए था, और आपने एक्सेप्ट किया और उसके बाद आप दिव्यास्त्रों का उपयोग कर रहे हैं, है ना। ये भविष्यवाणी वहाँ पर होती है। फिर भी द्रोणाचार्य लड़ रहे हैं, लड़ रहे हैं, लड़ रहे हैं, और फिर भगवान बोलते हैं कि अभी झूठ बोलना पड़ेगा। किसको बोलना पड़ेगा? भगवान भी ऐसे काम कराते हैं जो <laughs> जिसके लिए जो कठिन है वही कराते हैं। भगवान बोलते हैं कि अभी इमरजेंसी सिचुएशन में अगर सरवाइव करना है, जिस तरह से द्रोणाचार्य युद्ध लड़ रहे हैं, ऐसा लग रहा है कि आज ही युद्ध खत्म हो जाएगा, तो उस समय अगर आप झूठ बोलते हैं तो वो झूठ नहीं है, है ना। और वैसे भी भीम ने तो बोला ही है, अश्वत्थामा को मारा है, तो फिर तो आप बोल सकते हैं, है ना। तो युधिष्ठिर महाराज थोड़े से हिचकिचाते हैं। युधिष्ठिर महाराज बोलते हैं कि अश्वत्थामा मारा गया, और बोलते हैं हता कुंजरा। हता कुंज, हतरा, हता मतलब नहीं, हता मतलब मर गया, और कुंजरा मतलब हाथी।
हाथी। मर गया।
तो वो जो हता कुंजरा बोलते हैं वो <coughs> अंदर ही अंदर बोलते हैं, और अश्वत्थामा मारा गया वो जोर से बोलते हैं। तो द्रोणाचार्य को जैसे ही पता चलता है तो द्रोणाचार्य एकदम से वो परेशान हो जाते हैं कि अश्वत्थामा मारा गया, है ना। <clears throat> तो जैसे हमने कई बार चर्चा किया है कि युधिष्ठिर महाराज का जो रथ था वो भूमि से ऊपर चलता था, है ना, सत्य। लेकिन उनका रथ उसके उस घटना के बाद क्या हुआ, नीचे हो गया। तो कुछ लोग बोलते हैं कि युधिष्ठिर महाराज ने झूठ बोला, लेकिन झूठ नहीं बोला उन्होंने, वो भगवान की बात बोलने में हिचकिचाए। तो उन्होंने जब हता कुंजरा बोला अंदर अंदर, उसकी वजह से रथ क्या है, नीचे गया। वो केवल इतना ही बोलते हैं अश्वत्थामा मारा गया, इसका मतलब भगवान की बात पर पूरा विश्वास है। लेकिन अश्वत्थामा मारा गया, हता कुंजरा, मतलब मेरा एक जो वो है कि मैं हमेशा सत्य बोलता हूँ, उससे थोड़ा सा अटैचमेंट है, तो इसके लिए अंदर अंदर हता कुंजरा बोला। तो वो पूरा तरह से एक मतलब हल्का सा वो फेथ नहीं है और उसकी वजह से वो रथ नीचे चला गया, है ना। <clears throat> तो यहाँ बताया जा रहा है कि अगर कोई आतंकवादी है और आतंकवादी कहीं घुस गया है और पूरे आ, पूरे शहर में पूरा आतंक मचा हुआ है, कहीं बॉम्ब ब्लास्ट चल रहे हैं, कहीं आग लगा दी है है ना, और पुलिस उसको छुप कर इस तरह से मार रही है जैसे एक व्यक्ति को नहीं मारना चाहिए, तो पुलिस उसमें दोषी कहलाएगी? नहीं कहलाएगी, क्योंकि आतंकवादी ने पूरी तबाही मचा रखी है। उसको अगर इस समय नहीं रोका गया तो पूरा शहर और पूरे शहर वाले सब खत्म हो जाएँगे। तो द्रोणाचार्य का जो युद्ध चल रहा था उस दिन, वो उसी तरह से चल रहा था कि ऐसा लग रहा था कि आज ही वो, क्योंकि दुर्योधन क्या है, बार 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 एजिटेट कर रहा था द्रोणाचार्य को कि तीन दिन हो गया आप कुछ नहीं कर पाए, चौदहवां दिन भी हो गया कुछ नहीं हो पाया, है ना। किसी को अगर किसी में किसी चीज़ में कौशल है और उसको ऐसे चैलेंज किया जाए कि आपको कुछ नहीं आता, तो वो क्या सोचेंगे, अब मैं करके बताता हूँ। तो वो द्रोणाचार्य जब पंद्रहवां दिन था तो द्रोणाचार्य की ऐसी स्थिति थी कि द्रोणाचार्य किसी से रुक ही नहीं रहे थे, है ना। <clears throat> तो हाँ, इस तरह से कोई आतंकवादी है और वो घुसा हुआ है तो उसके लिए कुछ ऐसे अगर रास्ते निकाले जाएं तो वो उसके लिए गलत नहीं है। तो हम देखेंगे कि आ, तो जो द्रोणाचार्य, उनका जो, जैसा हमने पहले चर्चा किया, तो द्रोणाचार्य का जो चरित्र है वो पांडवों से उनको सहानुभूति थी, है ना, लेकिन हस्तिनापुर की वजह से उनको जो सब मिला था उसको छोड़ना नहीं चाहते थे, है ना। तो कई लोगों ने, जैसे विदुर हैं, विदुर ने छोड़ दिया। अब विदुर तो परिवार के सदस्य सदस्य थे, फिर भी विदुर क्या हुए, कुरुक्षेत्र युद्ध में उन्होंने भाग नहीं लिया। तो द्रोणाचार्य भी ऐसा कर सकते थे, लेकिन द्रोणाचार्य ने ऐसा नहीं किया। और हम देखते हैं महाभारत में एक धौम्य ऋषि आते हैं, तो धौम्य ऋषि हैं वो बार बार पांडवों से मिलते हैं। तो पांडव जो सुख में थे तो भी धौम्य ऋषि आते हैं, उनको बहुत सारी एडवाइस देते हैं। और जब पांडव दुखी होते हैं, दुखी मतलब पांड जब वनवास में होते हैं तो भी धौम्य ऋषि आते हैं। तो एक तरह से पांडवों के स्पिरिचुअल मास्टर काफ़ी हद तक धौम्य ऋषि थे, धौम्य ऋषि और श्री कृष्ण, है ना। तो महाभारत में काफ़ी वर्णन आता है, धौम्य ऐसे समझाने आते हैं। लेकिन द्रोणाचार्य की तरफ से ऐसा नहीं था। जब पांडव वनवास में गए तो ऐसा नहीं कि द्रोणाचार्य कभी मिलने आए हों या दुख व्यक्त करने आए हों, है ना। एक सहानुभूति की भावना थी। तो रियल सेंस में वो पांडवों के वेल विशर नहीं थे, एक सॉफ्ट कॉर्नर था, लेकिन ऑब्लिगेशन तो अपने पुत्र से था और कुरुओं से था, है ना।
गुरु।
और जब द्रौपदी वस्त्रहरण हुआ तो विदुर बोले और भीष्म पितामह भी बोले, विदुर बहुत स्ट्रांगली बोले, है ना, लेकिन भीष्म पितामह ने भी समझाया धृतराष्ट्र को, लेकिन फिर भी धृतराष्ट्र को समझ में नहीं आया। लेकिन द्रोणाचार्य वहाँ कुछ भी नहीं बोले।
एक शब्द भी नहीं बोले, है ना। तो विदुर स्पष्ट रूप से बोले, भीष्म पितामह अपने एक जो उन्होंने प्रतिज्ञा ली थी उसकी वजह से पूरी खुल के नहीं बोले, लेकिन फिर भी उन्होंने समझाया न्यूट्रल रहकर, लेकिन द्रोणाचार्य कुछ नहीं बोले। तो इसीलिए वो मतलब उस समय वो जो डेस्टिनी है वो तय हो गया कि अभी जो जो यहाँ पर है जिन्होंने धृतराष्ट्र का साथ दिया है वो अभी मरने वाले हैं, ठीक है। फिर हम देखते हैं कि अभी युधिष्ठिर महाराज ने झूठ बोला, तो झूठ बुलवाया किसने? भगवान कृष्ण। तो भगवान कृष्ण एक्चुअली हम देखा जाए तो हमने जैसे डिक्टेटरशिप है ना, तानाशाह, तो एक तरह से देखा जाए तो भगवान रियल तानाशाह हैं, लेकिन वो जो डिक्टेट करते हैं, वो आदेश देते हैं, उसमें उनका फ़ायदा है वो नहीं है। उनके डिक्टेटरशिप में कुछ पार्शियलिटी नहीं है, कोई पक्षपात नहीं है। जो धर्म का पालन कर रहा है उसके पक्ष में जाएँगे, जो अधर्म का पालन कर रहा है उसको छोड़ देंगे। तो भगवान ऐसा नहीं कि जब मर्जी आया तो पालन किया, जब मर्जी नहीं आया तो उसको छोड़ दिया। तो भगवान कृष्ण ने उनसे बोला, और भगवान कृष्ण जब बोलते हैं तो ऐसे प्रभुपाद लिख रहे हैं तात्पर्य में, कभी भी शास्त्रों की बाउंड्री के बाहर नहीं जाते, है ना। जैसे उदाहरण देते हैं, आचार्यगण उदाहरण देते हैं कि मान लीजिए कोई चोर आया, किसी घर में आया, है ना, और जिस घर में आया है, जिनके घर में आया है उनकी पत्नी ने बहुत सारे गहने पहने, है ना, और चोर आया, चोर ने बोला कि सारे सोना जो भी संपत्ति है मुझे दे दो। तो पति ऐसा नहीं करेंगे कि हाँ ये गहने आप गहने ले जाओ। वहाँ क्या बोलेंगे? वो झूठ बोलेंगे, करेक्ट। तो अभी वो झूठ बोलना है, चोर से झूठ बोलना है, तो वो क्या है? वो झूठ बोलना है। एक ऊँचे सत्य को बचाने के लिए अब निचला अगर सत्य असत्य बोलेंगे तो वो भी सत्य कहलाएगा। तो ऊपरी धर्म को बचाने के लिए अगर निचला अधर्म है, असत्य बोल रहे हैं, तो वो भी क्या है, उस सत्य के सपोर्ट में ही कहलाएगा, है ना। और इस तरह से जब युधिष्ठिर महाराज बोलते हैं कि हता कुंजरा, उसके बाद भी द्रोणाचार्य नहीं रुकते हैं। उसके बाद भी द्रोणाचार्य युद्ध चल रहा है, चल रहा है, चल रहा है। उन्होंने द्रुपद को भी मार दिया, एक विराट राजा थे उनको भी मार दिया, बहुत सारे सैनिकों को मारते गए, मारते गए, मारते गए। तो उसके बाद फिर आया गुस्सा, किसको?
दूसरे
भीम। भीम को ही आता है ना गुस्सा। <laughs> भीम को गुस्सा आया तो भीम ने क्या बोला कि आप जैसे लोग हैं, शास्त्रों को जानते हैं, लेकिन शास्त्रों को कभी पालन नहीं करते हैं। ब्राह्मण का कर्तव्य होता है अहिंसा, और अगर आप ब्राह्मण का कर्तव्यों का पालन करते तो ये युद्ध नहीं होता।
है ना? आप समझाते, लेकिन आपने कभी ब्राह्मणों के कर्तव्यों को पालन नहीं किया। और केवल अपने पुत्र, अपनी पत्नी, अपने घर और अपने धन की तरह से आसक्त होते हुए आपने अपने एक मूर्ख की तरह व्यवहार किया है है ना? और इतने सारे क्षत्रियों का, इतने मासूम लोगों के आप विनाश का कारण बने हैं। आपको बिल्कुल भी शर्म नहीं आती है क्या, है ना? और इस तरह से भीम बोलते हैं, इतना स्ट्रांगली बोलते हैं, तो भीष्म पितामह को अपनी जो गलती है उसको रियलाइज़ होता है कि मैंने कौरवों के पक्ष में आके गलती किया। और फिर युधिष्ठिर महाराज ने थोड़े समय पहले बोल ही दिया है कि अश्वत्थामा मारा गया, तो वो जो अश्वत्थामा मारा गया तो थोड़ा सा वो डिप्रेस हुए थे, लेकिन जब भीम ने और स्ट्रांग बोला तो वो दोनों चीज़ें हुई कि उनको गलती का भी एहसास हुआ और अश्वत्थामा मारा गया, उस वो उसके वजह से वो डिप्रेस हो गए। और फिर वहाँ पर धृष्टद्युम्न आते हैं और धृष्टद्युम्न को फिर मार देते हैं, है ना। और फिर बाद में वहाँ पर भगवान कृष्ण, संजय, कृपाचार्य, युधिष्ठिर महाराज देखते हैं कि जो द्रोणाचार्य की जो आत्मा है वो उच्च लोकों की तरफ जाती है, मैंने पुण्य पुण्यशाली पुण्यशाली ब्राह्मण थे, वहाँ पर जाती है। <clears throat> तो इसमें बताया जा रहा है कि अभी हम तुलना करें अर्जुन का और द्रोणाचार्य का, तो कौन महान योद्धा थे एक तरह से देखा जाए, गुरु के शिष्य।
खाली युद्ध हिसाब से या बाकी?
युद्ध कौशल के हिसाब से,
वो नहीं, ओवरऑल
धर्म के हिसाब से।
ओवरऑल धर्म के हिसाब से, युद्ध कौशल के हिसाब से भी।
अर्जुन ही अर्जुन ही
हम्म? अर्जुन। और हम देख सकते हैं कि अश्वत्थामा मारा गया, ये बोला, तो उसके बाद कुछ समय के बाद क्या हुआ, द्रोणाचार्य ने युद्ध एक तरह से छोड़ दिया, बहुत डिस्टर्ब हो गए, करेक्ट।
हम्म।
लेकिन अभिमन्यु वध हुआ, उसके बाद अर्जुन ने क्या किया, युद्ध छोड़ दिया, इतने डिप्रेस हो गए।
हम्म।
नहीं, भगवान को उनको असिस्ट करना है धर्म की स्थापना करने में, तो चाहे वो दुखी हुए अभिमन्यु वध के बाद में, लेकिन भगवान का जो कार्य है उसमें वो सहभागी बने। तो इंद्रियों पे जो नियंत्रण है, ऐसी कठिन परिस्थिति में आके अपना जो संतुलन बनाए रखना है, तो द्रोणाचार्य ने खो दिया, लेकिन अर्जुन ने नहीं खोया। ठीक है, अभिमन्यु को इस तरह से मारा गया, छह लोगों ने मिलकर मारा है, लेकिन अब नहीं, अब युद्ध नहीं, पूरा हताश हो गए। फिर अगले दिन वो प्रतिशोध भी लेते हैं और अगले दिन फिर आगे आने वाले दिनों में भी पूरी तरह से युद्ध करते हैं, है ना। तो ये अभी हम देख सकते हैं। तो जो युद्ध कौशल है लेकिन इंद्रियों पर नियंत्रण नहीं है, तो क्या होगा, वो युद्ध कौशल किसी काम का नहीं आएगा। तो युद्ध कौशल भी होना चाहिए और इंद्रियों पर नियंत्रण भी होना चाहिए। <clears throat> तो इस तरह से उन्होंने झूठ बोला युधिष्ठिर महाराज ने, और ये वैलिड है क्योंकि उच्च धर्म को बचाने के लिए। ठीक है, तो यहाँ पर हम समाप्त करेंगे। हरे कृष्णा।
श्रील प्रभुपाद की जय, महाभारत की जय, युधिष्ठिर महाराज की जय, निताई गौर प्रेमानंदे।